ये देख ये देख ये देख देख कैसे देख रहा है ये सारे डिजाइन्स जो है वो एक no code टूल ने बनाए है जो अभी ठीक डंग से launch भी नहीं हुआ है और इसी से हमारे मन में सवाल आता है कि क्या no code टूल सच में एक real business की website बना सकते हैं कौन सा टूल आज की तारीक में best है सही no code टूल कैसे चुने क्योंकि पैसे का पेड़ अभी मेरे घर पे लगा नहीं है आज आज आप इन 8 से 10 मिनिट में पूरा no code का डिप्लोमा कर लोगे तो इसी बात में मिलो इन दोनों से Ben Nelson और Austin Allred से तुम जानते नहीं होगे न ये दोनों कौन है बस इन दोनों ने मिलकर 300 million dollars का वर्त का एक coding school खोला जो बनाया गया था एक no code टूल के द्वारा और यहां तक कि उस पूरे business को उन्होंने manage भी किया automate भी किया सिर्फ no code tools के जरीए और आप आज देख सकते हैं कि इसकी valuation किती है no code tools बनाया गये थे उन लोगों के लिए जो e-snips की वीडियो नहीं देखते यानि coding नहीं कर पाते और उसके बावजूद भी वह अपना MBP बना सके minimum viable product जहां आप अपने idea को test करने के लिए कुछ लोगों को अपने basic features provide करते हैं ताकि आप यह जान सको कि उन लोगों की प्रतिक्रिया क्या होगी यानि उनका feedback लेके आप उसको और इंप्रूफ करते हैं और investors की जेव धीली करते हैं किसी भी नए online business के लिए MBP बहुत जरूरी हो जाता है यकीन करोगे एलन मक्स ने 44 बिलियन डॉलर में Twitter को खरीदा और इन भाई साब ने उसी का clone बना दिया free में no code टूल के जरीए मिलिये व्लादेमीर लेटिस से और मज़े की बात तो यह है आगे चलकर उन्होंने no code tool की मदद से airdev नाम का एक startup भी launch किया जिसमें यह सिखाते हैं कि no code tool से कैसे आप business बना सकते देखो market में इस समय डेड़ सो से ज्यादा no code tools हो चुके हैं लेकिन उनमें से best tool कौन से हैं जिसको आपकी जरूरत है या आपको उनकी जरूरत है कम पैसों में क्योंकि वो कहते हैं न मक्खे को मारने के लिए tank की जरूरत नहीं sorry no code success के चार पाथ इनमें से एक होगा तुम्हारे साथ पहला पाथ तो अगर आप एक influencer है या creator है या create entrepreneur में जाना चाहते हैं तो आपको heavy no code tools की जरूरत नहीं है क्योंकि आपको सिर्फ वहां पर blogs लिखने हैं और update करना है लोगों को तो उसके लिए best 4 tools हैं पहला सबस्टेक ह मानता हूँ कि यह कोई no code tool नहीं है क्योंकि आपको इस पाथ के लिए जरूरत ही नहीं है no code की आपको platform चाहिए जहां पर पब्लिश कर सकें क्योंकि newsletter website जो होते हैं वो आपको domain के साथ-साथ website भी design करने का मौका देती हैं और अगर आप सिर्फ blogs लिख रहे हैं तो आपको ऐस कोई designing की ज़रूरत भी नहीं है मैं अपने खुद website का interface यह लेकर गुम रहा हूं लेकिन फिर भी चल रहे हैं और यह website मैंने अपनी बनाया थी बीहाइव से जो की दूसरा टूल है इस पात का तीसरा platform है घोस वो open source network है वहाँ पर भी आप blogs लिख सकते हैं अपने updates कर सकते हैं मैं मैं आपको बिल्कुल suggest नहीं करेंगो कि अगर आप एक सिर्फ blog लिखना चाहते हैं और उसके लिए आप no code website पर जाए और एक website बनाए नहीं बाई इतना नहीं करना complex नहीं simple रखो चीजों को चल जाती हैं दूसरा पात आता है portfolio websites का आप एक freelancer हैं आप एक doctor हैं आप एक teacher ह designer हैं आप एक graphic designer है तो आप कोई भी professional है तो आपको उसके लिए portfolio websites की जरुद परती है और आप यह चाहते हैं कि उस portfolio website से आप अपनी services को बेच सके लोगों तक तो उसके लिए भी किसी fancy no code tool की जरुद नहीं है पता नहीं क्यों लोगों को यह website के बार में बहुत कम पता है ले अब यह जितने feature यह provide करता है उतनी price में कि market का कोई भी website maker या no code tool आपको provide करी में सकता लगभग सारी feature जो एक website या app में चाहिए होते हैं वो यह provide कर देता है 9 dollar की इसकी pricing start होती है लेकिन पूरे साल का imagine करके देखो इतना domain भी नहीं आता कभी-कभी और अगर आप चाहते हो थ बहुत ज्यादा complex हो जाएं क्योंकि यह भी कोई ऐसा टास्क नहीं है जिसके लिए आपको heavy no code tools की जरूत हो आप simple रखे चीजों को और आसान बना सकते हैं और तीसरा सबसे important path आपका कोई product है एकदम unique है आपको back end process बिल्कुल seamless चाहिए जैसे मान लो आपको complex app बनानी है या complex website बनानी है जैसे facebook, instagram, youtube, twitter यहां तक कि आप language learning sites भी बना सकते हैं और even जो हमने अभी बताया कि व्लादिमीर भाई ने क्या किया वह fake twitter भी इसी tool से बनाया गया था बबलायो बबलायो बनाया ही इसलिए गया था कि complex apps को आप इतनी seamless drag and drop करके बना सकते हो भले इसका front end design आपको बहुत basic देखने को मिले लेकिन अगर आपको एक professional looking side चाहिए कोई designer नहीं चाहिए जाए 3D modeling की कोई side नहीं चाहिए दूसरा अगर आप चाहते हैं कि यार आपको ऐसा usp app बनाने जिसमें designing की जरूरत है तो आप webflow की तरफ जाएए वह आपके लिए better है क्योंकि वहां पर बना सकते हैं webflow से लेकिन उसके साथ एक और टूल जोड़ना मत भूलना zapier zapier पे जब आप पहली बार जाओगे ना तो आप इसे हलके में ले लोगे लेकिन इसको हलके में मत लेना जरावी क्योंकि यह आपके सारे काम को automate करेगा यानि employee को मारो sorry employee को बोलो कल आए आपने एक वीडियो बना दी सारे platform में यह भीज़ देगा अपने आप customer ने कोई समांग खरीदा अब यह क्या देख रहा है इसको mail भेजो वह अपने आप भीज़ देगा अब क्या होता है ने कि आपको दो apps को जब connect करना पड़ता है तो उसमें coding के ज़र करो और अब तो इनका AI भी आ गया है AI से सीधा सीधा पूछ लो कि मुझे यह टास्क करना अपनी website या एप के अंदर तो जेपियर आपको वह plugins के जैप बनाके देगा जैप मतलब गुरूप बनाके देगा इन apps को integrate करो और मजे करो ताकि आप उन टास्क को automate कर सके कोई भी का मैनुली नहीं करना है हमको हम आराब से चेल करेंगी देखो मैं जानता हूँ आज का वीडियो थोड़ा ऐसे जाके ऐसे हो रहा होगा लेकिन यकीन मानो अगर आप इसे दुवारा देखोगे तो तुम समझ जाओगे पाथ नंबर चार यानि e-commerce भी आप इसे मान सकते हैं ल क्योंकि जो हमने अभी टी-शिर्ट का मर्चिंडाइज भी खोला है वो भी शॉपीफाय से इंटीग्रेटेड़ है और यकीन मानो शॉपीफाय से आपको बहुत सारे काम जो है वह इसीली हो जाते है क्योंकि यार फिजिकल प्रॉडट्स के लिए शॉपीफाय अच्छा है अगर को कोर्स बेचना है कोई एजकूशनल ट्रिटोरियल बेचना है या कोई भी फाइल बेचनी है वाट्स सप्की चैट्स बेचनी है वाट्स से एखाय कि तुमारे कस्टमर हिल जाएंगे तो मैं क्या करूं हो तो रोज हिलते हैं हमें सिंपल बेसिक काम करना है जिसमें हमारा दिमाग थोड़ा कम लगे कौन बनाएगा या नो को टूल में भी आपको डिजाइन करना पड़ता है इससे बढ़िया इन तीनों पर चले जाओ और बे देंगे और क्या चाहिए यार देखो मैं मानता हूं कि वो जो साइट जो आपको बताती है कि आप यह कॉमर्स साइट बना सकते हैं उनका यूआई बैटर है इनसे लेकिन आपको सीमलेस रखना है अपना काम तो दादा जी ने पहले ही जमीन और बिजनस खड़ा कर दिया है अब उनका इस्तिमाल करूँ देखो यह तो कुछ भी नहीं है न्यू एरा AI टूस की तो मैंने अभी बात भी नहीं करे है यह डॉरा AI जो अभी लॉंच भी नहीं हुआ है ठीक तरीके से बीटा वर्जिन में यह 2D और 3D वेबसाइट को बना सकता है प्रॉम्ट के साथ यान इसे ट्राय करके देखा है ज्यादा प्रैक्टिकल नहीं है आपको फिर भी डिजाइन करना पड़ेगा हाँ बेसिक स्ट्रक्चर यह प्रॉम्ट के बाद प्रॉम्ट कर देते हैं लेकिन उसके अंदर भी आपको एडिट करना पड़ेगा तो इस वाले AI टूल पर चले सकते हैं लेकिन अब सवाल आता है कि इन दो बंदों ने तीन सो मिलियन डॉलर्स की कंपनी कैसे खोल दे नू को टोज के मदद से इस कंपनी का नाम है ब्लूम्टेक्ट तो सबसे पहले इन्होंने यूज किया टाइप फॉर्म का जो की पर्सनलाइजड एप्लिकेशन है और है और स्केडियून क्याती है और रग देता है लेट पर अब सब्सक्राइब करण चालूं चिंता एंजिनेर्स आपके लिए भी एक अच्छा करियर है और शायद इन लोगों से बहतर करियर है ये वाला वीडियो देखो मजा आजाएगा और ये वाला वीडियो देखोगे तो अभी मैं कुछ नहीं कह सकता पहले ये वाला देखो मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में तब तक के लिए बेविजी वाट? माक खिलाव हमेर